तो दोस्तों आज हम कवर करने जा रहे हैं 6 स्टैंडर्ड की english poem जिसका नाम है दोस्तों don't give up. जी हाँ दोस्तों, आज हम पहले देख लेंगे इस पोएम का प्रोनाउंसिएशन, फिर जाएंगे मीनिंग की ओर और लास्ट में डिस्कस करेंगे पोएम के आउटकम्स को। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त गए जल्द से वीडियो को यहाँ से हम शुरू करते हैं। Hello everyone, I am Mohit Pandey and you are watching Trendy Chat. So guys, as I mentioned before in this video, जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बता दिया था, इस वीडियो में हम कवर करने जा रहे हैं 6 स्टैंडर्ड की english poem जिसका नाम है दोस्तों don't give up. तो दोस्तों आज हम पहले देख लेंगे इस पोएम का प्रोनाउंसिएशन, फिर जाएंगे मीनिंग की ओर और लास्ट में डिस्कस करेंगे पोएम के आउटकम्स को। तो चलिए दोस्तों आप भी टेक्स्ट बुक निकाल लीजिए और आ जाइए सीधे आपकी फर्स्ट पोएम पे जिसका नाम है दोस्तों don't give up. तो दोस्तों पोएम का प्रोनाउंसिएशन इस तरीके से है। If you have tried and have not won, never stop for crying. All uh, that's great and good is done just by patient trying. Though young birds in flying fall, still their wings grow stronger, and the next time they can keep up a little, a little longer. Though the sturdy oak has known many a blast that bowed her, she has risen again and grown loftier and prouder. If by easy work you beat, who the more will prize you? Gaining victory from defeat, that's the test that tries you. तो दोस्तों इस तरीके से थी पोएम की प्रोनाउंसिएशन। तो मैं भी होप करता हूँ आपको भी जो इस पोएम का हार्ड वर्ड लग रहा होगा प्रोनाउंस करने में, उसका जो सही प्रोनाउंसिएशन है दोस्तों यहाँ पे आप जान चुके होंगे। तो चलिए दोस्तों पोएम का मीनिंग भी है, हम पैराग्राफ वाइज यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पैराग्राफ से। तो दोस्तों हमारा फर्स्ट पैराग्राफ पोएम का इस तरीके से, if you have tried and have not won, never stop for crying. All that's great and good is done just by patient trying. तो दोस्तों इस तरीके से थी पोएम की फर्स्ट पैराग्राफ। लेकिन दोस्तों यहाँ पे हम पैराग्राफ डिस्कस करने से पहले पोएम का जो टाइटल है, पोएम का नाम है दोस्तों, पहले उसे डिस्कस कर लेते हैं उसका नाम क्या है, क्योंकि अगर आपको पोएम का टाइटल ही नहीं पता होगा उसका मीनिंग क्या है, फिर पोएम भी नहीं समझेगा। तो यहाँ पे दोस्तों पोएम का टाइटल हमें जैसे कि यहाँ पे दिया गया है don't give up. तो गिव अप का मतलब दोस्तों यहाँ पे ये नहीं है कि मतलब आपको छोड़ देना है, तो यहाँ पे don't give up है। तो यहाँ पे डोंट वाला जो एक वर्ड आया है तो उस पर आपको ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करना है, क्योंकि यहाँ पे पोएम का टाइटल बताता है कभी मतलब आपको हार नहीं मानना है। जी हाँ दोस्तों ये है पोएम का मीनिंग। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो पोएम का टाइटल का मीनिंग था कभी हार ना मानना, तो दोस्तों उस तर, उसी तरीके से ये पोएम का मीनिंग भी यहाँ पे निकल के आएगा। तो यहाँ पे चलिए जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ में पोएट बताते हैं if you have tried and have not won never stop for crying. तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, मान लीजिए आप कोई गेम खेल रहे हो या फिर आपके स्कूल में भी स्पोर्ट्स वगैरह स्पोर्ट्स इवेंट्स वगैरह चलते रहते हैं, तो यहाँ पे आपने भी कभी ना कभी यहाँ पे पार्टिसिपेट ज़रूर किया होगा।
लेकिन क्या होता है, हर बार तो आप नहीं जीतोगे, हर बार अलग-अलग विनर्स आते हैं। लेकिन यहाँ पे पोएट क्या बोलते हैं, अगर आपको बहुत ही अच्छा, मतलब आप बोल सकते हो आप बोल, आपने बहुत ही मेहनत की, अगर आप हार जाते हो तो ऐसा मतलब वहीं पे रुक के रोना, रोना नहीं है। इन द सेंस मतलब क्या दोस्तों, यहाँ पे पोएट बताते हैं आप अगर हार जाते हो तो यहाँ पे दोस्तों ये नहीं सोचना है मैं हार गया मैं हार गया, आपको ये सोचना है कि अगली बार मैं और ज़्यादा मेहनत करूँगा तब जाके दोस्तों मैं वाला रेस जीत पाऊंगा, या फिर जो भी आप स्पोर्ट्स वाला इवेंट है या फिर कहीं भी दोस्तों कोई भी चीज़ को एकदम अच्छे से जीत पाओगे। क्योंकि यहाँ पे अगर आप पहले ही अपना आप बोल सकते हो होप लूज कर दोगे तो फिर अगली बार दोस्तों आप ज़्यादा मेहनत नहीं करोगे। और जैसे कि एक कहावत english में, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, तो इसका वही वाला दोस्तों कहावत यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो आप। आप जितना अगली बार के लिए प्रैक्टिस करोगे तो हो सकता है दोस्तों मैं भी अगले बार आप भी उस वाले इवेंट को ज़रूर जीत जाओगे। तो यहीं पे पॉइंट भी वही बताते हैं और साथ ही में बताते हैं all that's great and good is done just by patient trying. तो यहाँ पे पोएट भी वही बताते हैं, जितना भी दोस्तों अच्छे काम होते हैं, मतलब अगर आपको वो वाला इवेंट जीतना है तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे पोएट बोलते हैं पेशेंट के ट्राइंग से होगा। पेशेंट मतलब यहाँ पे पेशेंट कौन होंगे दोस्तों, आप लोग हैं, आप लोग, आप ही लोग होंगे यहाँ पे। जैसे कि आपने कोई चीज़ लूज किया तो फिर आप ही लोग बोलोगे हाँ मैं तो अगली बार और ज़्यादा मेहनत करनी है अगर हमें उसे जीतना है। तो यहाँ पे पोएट भी वही बोलते हैं, आप जितना ट्राई करते रहोगे उस चीज़ के लिए एक दिन आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगा। तो दोस्तों इस तरीके से थी पोएम की फर्स्ट पैराग्राफ। तो चलिए जो सेकंड पैराग्राफ का मीनिंग है उसे भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों पोएम का सेकंड पैराग्राफ इस तरीके से, though young birds in flying fall still their wings grow stronger and the next time they can keep up a little longer. तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि सेकंड पैराग्राफ में पोइट बताते हैं, though young birds in flying fall still their wings grow stronger. तो यहाँ पे पोइट क्या बताते हैं, जैसे कि आपने भी अपने, अ, एनवायरनमेंट में यहाँ पे बर्ड्स को कभी ना कभी ज़रूर ऑब्जर्व किया होगा, क्योंकि यहाँ पे जैसे कि आप देखे होंगे अपने घर के बाहर ही बर्ड्स आपने देखा होगा, लेकिन जो छोटे-छोटे बर्ड्स होते हैं दोस्तों उनके विंग्स भी आप देखे होंगे एकदम छोटे से विंग्स होते हैं, लेकिन क्या दोस्तों वो कभी हार मानते हैं? क्या वो ऐसा बोलते हैं नहीं मुझे उड़ना ही नहीं है? लेकिन दोस्तों वो भी प्रैक्टिस करते रहते, फिर धीरे धीरे उड़ना सीख जाते। तो यहाँ पे पोइट भी वही बताते, जितना आप ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना दोस्तों आप ही स्ट्रांग बनोगे। क्योंकि अगर मान लो कोई बर्ड है और वो डर जाएगा पहले मैं नहीं उड़ पाऊंगा तो वो कभी अच्छे से उड़ ही नहीं पाएगी। और जैसे अगर वो बचपन से ट्राई करते रहेगी, प्रैक्टिस करते रहेगी, फिर उसके जो विंग्स है छोटे छोटे वो भी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर बनेंगे। और उसी तरीके से दोस्तों यहाँ पे आपको भी मतलब ये वाला फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है अपने लाइफ में। अगर आप मान लीजिए किसी चीज़ के लिए आप ज़्यादा प्रैक्टिस कर रहे हो तो उस फील्ड में दोस्तों आप एकदम जल्दी से स्ट्रांग बन जाने वाले हो। तो अगली बार अगर आप उस चीज़ के लिए ट्राई करोगे तो आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। तो पोएट भी यहाँ पे यही बताते हैं और साथ ही में बताते हैं And the next time they can keep up a little longer. तो यहाँ पे क्या बताते हैं, इस लाइन का मतलब क्या है, जैसे कि हमने फर्स्ट पैराग्राफ में डिस्कस किया था कि मान लीजिए आपको गेम खेल रहे हो तो उसमें आप हार जाते हो तो अगले बार के लिए ज़्यादा मेहनत करोगे। तो यहाँ पे सेकंड पैराग्राफ में पोइट क्या बोले, फिर आपको डरना नहीं कभी किसी भी चीज़ को ट्राई करने के साथ करने के लिए। और यहाँ पे जैसे कि बाद में बोलते हैं and the next time they can keep, तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, अगली बार जब आप जाओगे वापस से रिट्राई करने के लिए उस इवेंट के लिए या फिर किसी भी चीज़ के लिए, तो यहाँ पे दोस्तों आप अगर प्रैक्टिस करके जाओगे तो यहाँ पे आप स्ट्रांग रहोगे, तो मे बी अ चांस दोस्तों आप हार सकते हो, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। और साथ ही में दोस्तों एक चांस यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा कि आप वो वाला इवेंट जीत जाओगे। तो इसलिए आप अगर कभी हार जाते हो तो ऐसा नहीं सोचना है मैं कभी उस चीज़ में जीत ही नहीं पाऊंगा, हमेशा आपको उस चीज़ के लिए प्रैक्टिस करते रहने होगी। और फिर जाके दोस्तों आप जैसे अगली बार के लिए वहाँ पे ट्राई करो, नेक्स्ट टाइम वापस से जाओगे, फिर दोस्तों आपको सक्सेस जरूर मिलेगा। तो दोस्तों इस तरीके से थी पोएम की सेकेंड पैराग्राफ। तो चलिए सेकेंड थर्ड पैराग्राफ का जो मीनिंग है यहाँ पे उसका भी मीनिंग हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों जो हमारा थर्ड पैराग्राफ है इस तरीके से, though the sturdy oak has known many a blast that buoyed her, she has risen again and grown loftier and prouder. तो यहाँ पे जैसे कि दोस्तों यहाँ पे पोइट बताते हैं, यहाँ पे पहले मैं बता देता हूँ ये जो स्टर्डी वर्ड आया है दोस्तों उसका मीनिंग क्या है। यहाँ पे दोस्तों जैसे कि हम देख रहे हो ये जो स्टर्डी वर्ड है दोस्तों ओल्ड english का वर्ड है। यहाँ जी हाँ दोस्तों ये पहले ये वाला वर्ड यूज करता था, यूज हुआ जाता था, लेकिन दोस्तों अब इस वर्ड को हमने रिप्लेस कर दिया एक न्यू वर्ड से जिसका नाम है दोस्तों स्ट्रॉन्ग। जैसे कि स्टर्डी का मतलब ही दोस्तों यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होता है, ये जो स्टर्डी वर्ड है वो ओल्ड english का है। तो यहाँ पे पोइट क्या बताते हैं, though the sturdy oak has known many a blast that buoyed her. तो यहाँ पे पोइट क्या बताते हैं, जो ओक, ओक एक एनिमल का नाम है दोस्तों, आपने कभी ओक को देखा होगा तो ये, यहाँ पे मैं बता देता हूँ ओक एक्चुअली दिखता कैसा है। ये भी दोस्तों बुल के तरह एकदम सेम दिखता है, बस थोड़ा सा इसका दोस्तों आप बोल सकते हो जो इसका हॉर्न है थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा होता है। और यहाँ पे पोइट भी वही बताते हैं, चाहे यहाँ पे जो ओक एनिमल है चाहे उसने जितने ब्लास्ट यहाँ पे सह लिए होंगे, क्योंकि यहाँ पे जैसे कि आप किसी भी चीज़ में अगर ट्राई कर रहे हो तो आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स यहाँ पे फेस करने पड़ेंगे। मान लीजिए आप किसी चीज़ के लिए प्रैक्टिस कर रहे हो तो फिर धीरे धीरे आप भी अपने आप, अपने आप को अपग्रेड करना शुरू करोगे, फिर आपके सामने बहुत सारे ऑब्स्टेकल्स वगैरह आपको देखने मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे पोइट फिर बाद में क्या बोलते हैं, she has risen again and grown loftier and prouder. तो इसका मतलब क्या दोस्तों, आपके लाइफ में बहुत सारे प्रॉब्लम्स आएगा। जैसे कि आप अगर स्टडी कर रहे हो तो आपको भी कोई ऐसा कंसेप्ट होगा जो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन अगर, अगर आप उसे डायरेक्टली छोड़ दोगे तो वो चीज़ दोस्तों आपको कभी नहीं आएगा। तो यहाँ पे वही पॉइंट बताते हैं, आप जितना प्रैक्टिस करोगे, यहाँ पे आप अगर पहले डर जाओगे तो फिर तो कभी आपको सक्सेस नहीं मिलेगा, लेकिन आप यहाँ पे प्रैक्टिस करोगे और साथ ही में दोस्तों वापस से अगर प्रैक्टिस करते करते अपने आप को इम्प्रूव करोगे तो एक दिन ऐसा जरूर आएगा दोस्तों आप भी राइज करोगे। राइज करोगे इन द सेंस क्या मतलब, आप भी उस चीज़ में अच्छे अच्छे बनते जाओगे, आप भी थोड़ा सा अपना स्किल डेवलप करना स्टार्ट कर दोगे और साथ ही में दोस्तों आपको भी एकदम अच्छे से लॉफ्टियर एंड प्राउडर वाला फीलिंग जरूर आएगा, मैं भी होप करता हूँ। तो दोस्तों क्या आप प्रैक्टिस करने वाले हो, आपको अगर किसी चीज़ को अचीव करना है तो ये मुझे कमेंट में आके ज़रूर बता देना। तो चलिए अब डिस्कस कर लेते हैं हम पोएम, हमारी पोएम की फोर्थ पैराग्राफ को।
तो दोस्तों पोएम का फोर्थ पैराग्राफ इस तरीके से, if by easy work you beat who will who the more will prize you, gaining victory from defeat, that's the test that tries you. तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि फोर्थ पैराग्राफ में पोएट बताते हैं if by easy work you beat who the more will prize you. तो यहाँ पे पोएट क्या बोलते हैं, अगर मान लीजिए दोस्तों आपके पास दो का दो वर्क है, या फिर आप अगर एग्जांपल है तो अपने स्टडी का ही, तो एक दो सब्जेक्ट्स है आपके पास, मान लीजिए दो सब्जेक्ट है, एक english और एक मैथ्स है। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग सोचते हैं हमें तो english अच्छी आती है तो हमें english में ही ज़्यादा मतलब ट्राई करना चाहिए, और वो ज़्यादातर मैथ्स को फोकस नहीं करते। तो इससे क्या होगा, अगर मान लीजिए आप किसी english वाले कॉम्पिटिशन में जाते भी हो, अगर वो कॉम्पिटिशन जीत जाते हो तो फिर दोस्तों आपको ज़्यादा मतलब कोई अप्रिशिएट नहीं करेगा। जी हाँ दोस्तों, कोई ज़्यादा अप्रिशिएट नहीं करेगा, क्योंकि आपने, आपके पास एक वीकनेस पॉइंट भी यहाँ पे ये रह जाएगा कि ये तो बस, मान लीजिए आपने कोई चीज़ जीत लिया तो फिर पीछे से बहुत सारे लोग बोलते हैं ये english में अच्छा था इसलिए ये जीत गया, लेकिन इसका मैथ्स भी तो वीक है। तो यहाँ पे पोएट भी वही ब-, बताते हैं, आपको भी अपने आप को जब इम्प्रूव करोगे तो ऑलराउंड डेवलपमेंट आपको करना है, आपके जितने भी वीकनेसेस है उसे भी इम्प्रूव करने की कोशिश करते रहनी है आपको। और साथ ही में यहाँ पे फिर पोएट क्या बताते हैं, Uh, gaining victory from defeat, that's a test that tries you. तो यहाँ पे पोएट क्या बोलते हैं, मान लीजिए आपके पास दो वे था, तो यहाँ पे english वाला तो जैसे कि गुड वे था, लेकिन यहाँ पे, अ, मैथ्स वाला दोस्तों हार्डर वे था। तो यहाँ पे आपको हमेशा फोकस करना है, आप जितना हार्डर वे पे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करोगे उतना ज़्यादा अपने आप को इम्प्रूव कर पाओगे। और यहाँ पे पोएट भी वही बोलते हैं गेनिंग विक्ट्री फ्रॉम डिफीट। तो यहाँ पे दोस्तों इसका मतलब क्या, अगर दोस्तों आपने एक कहावत सुना होगा कि हार के जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं, तो यहाँ पे वही यहाँ पे भी अप्लीकेबल है। यहाँ पे पोएट भी वही बताता है, अगर मान लीजिए आपको कभी डिफीट मिल गया, आप कभी किसी से डिफीट हो गए, लेकिन दोस्तों उसके बाद आप जब विक्ट्री पाओगे दोस्तों उसका खुशी आप बोल सकते हो बहुत ही ज़्यादा मिलेगा आपको। जैसे कि लास्ट वाले लाइन में बोले that's a test that tries you. तो इससे क्या प्रूव होगा दोस्तों, आ, इससे ये प्रूव होगा कि आपने कितना मेहनत किया, आप एक बार हार भी गए लेकिन दोस्तों अगली बार जीते तो उसके पीछे आपकी कितनी मेहनत रही होगी। तो दोस्तों यहाँ पे मैं भी होप करता हूँ आपको भी सारे पोएम का यहाँ पे मीनिंग ज़रूर समझा होगा। तो चलिए दोस्तों पोएम का जो आउटकम्स है उसे भी हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों पोएम का जो आउटकम्स है यही है कि जैसे कि पोएट यहाँ पे बता रहे थे कि अगर मान लीजिए आप कोई भी, आ, आप बोल सकते हो पाथ चूज करते हो, अगर वहाँ पे आप डिफीट हो जाते हो तो आपको घबराना नहीं है, उसमें उसी चीज़ के लिए दोस्तों आपको हमेशा मेहनत करते रहनी है। और जैसे जैसे आप धीरे धीरे अपने आप को इम्प्रूव करोगे फिर दोस्तों एक टाइम ज़रूर ऐसा आएगा आप उस चीज़ में स्ट्रॉन्गर बनोगे, फिर दोस्तों वापस से उसी को मतलब कम्पीट करने की कोशिश करोगे और फिर दोस्तों उधर आप विक्ट्री ज़रूर पाओगे। तो दोस्तों इस तरीके से थी पोएम की प्रोनाउंसिएशन और साथ ही में हमने पोएम का जो मीनिंग था वो भी डिस्कस कर लिया और साथ ही में दोस्तों जो पोएम का आउटकम्स है वो भी हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। तो दोस्तों पोएम का मीनिंग अच्छा लगा तो नीचे कमेंट में आके जरूर बताना और इस वीडियो को दोस्तों जल्द से कर दीजिए लाइक और शेयर, शेयर अपने फ्रेंड्स के साथ करिए ताकि वो लोग भी जान जाए इस पोएम का मीनिंग और उन्हें भी कोई डिफिकल्टी ना आए। और चैनल पे पहली बार आए तो जल्द से सब्सक्राइब कर लेना और घंटे वाले निशान को ऑल पे सेट कर लेना, जिससे क्या होगा दोस्तों आप ही लोग के लिए जैसे न्यू वीडियोस अपलोड करता रहूंगा तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप भी हमारे वीडियो को यहाँ पे एंजॉय कर पाओगे। तो मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए STAY MOTIVATED WITH US & TAKE YOUR STEPS TOWARDS SUCCESS.